आज मैं आपके सामने maths का एक क्वेश्चन लेकर आई हूँ। क्वेश्चन क्या बोला, findthevalueofx। उसके नीचे इक्वेशन दी हुई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रैकेट लगा हुआ है, ब्रैकेट के अंदर दिया हुआ है रूट थर्टी सेवन माइनस सिक्स और इस पर पावर दिया हुआ है x equal to again bracket दिया हुआ है, ब्रैकेट के अंदर दिया हुआ है रूट थर्टी सेवन प्लस सिक्स और इस पूरे पर पावर लगा है ये टेन। तो यहाँ पर हमें ये x जो है इसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है कि किसकी क्या वैल्यू होगी। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या लिखा हुआ है मैं दोबारा लिख लेती हूँ। ये दिया हुआ है रूट थर्टी सेवन माइनस सिक्स और इसमें होल ब्रैकेट लगा के पावर x दिया हुआ है equal to again root thirty seven plus six दिया हुआ है, होल ब्रैकेट लगा के इस पर पावर टेन दिया हुआ है। ठीक है, मैं पेज को थोड़ा सा ऊपर करती हूँ तो आप ये क्वेश्चन देख सकते हैं, ये पावर एंड एक्सपोनेंट से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। ठीक है, तो इन इस क्वेश्चन में आपको क्या समझ में आ रहा है, आप ये देख सकते हैं इक्वल टू, ये बीच में इक्वल टू लगा, इक्वल टू के दोनों साइड आपको क्या दिख रहा है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ दिया हुआ है आपका रूट थर्टी सेवन माइनस सिक्स और इस पर पावर दिया हुआ है एक्स। यहाँ पर जो ये रूट थर्टी सेवन माइनस सिक्स जो है, ये जो ब्रैकेट के अंदर है ये बेस है, पूरा ही बेस है। क्या है बेस हमारा, रूट थर्टी सेवन माइनस सिक्स ये बेस है और इस पूरे बेस पर पावर एक्स दिया हुआ है। उसी तरह से इक्वल टू के बाद आप देख सकते हैं कि रूट थर्टी सेवन प्लस सिक्स ये पूरा बेस है और इस बेस पर पावर क्या दिया हुआ है, टेन दिया हुआ है। ठीक है, तो अब हमें इस x की वैल्यू यहाँ पर फाइंड करनी है। ठीक है, तो आपने पावर एंड एक्सपोनेंट का एक फॉर्मूला पढ़ा होगा कि अगर x का पावर m है इक्वल टू x का पावर n है तो इस केस में क्या होता है कि ये m और ये n power जो होते हैं आपस में बराबर हो जाते हैं। लेकिन कब बराबर होंगे, मैं इसको थोड़ा और साफ लिख दूं। यहाँ पर ये मेरा क्या है, x है। ये पावर कब बराबर होगा, जब यहाँ इक्वल टू के दोनों साइड बेस, बेस हमारा क्या है यहाँ पर x है, यहाँ पर भी बेस क्या है x है। आप देख सकते हैं इक्वल टू के दोनों साइड बेस सेम है और पावर इस पर m है, इस पर n है, तो अगर इक्वल टू के दोनों साइड बेस सेम रहता है तो पावर आपस में इक्वल हो जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पर ये m जो है n के बराबर हो गया है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको यहाँ पर एक क्वेश्चन समझाती हूँ कि मान लीजिए अगर यहाँ दिया हुआ है थ्री एक्स का पावर फाइव दिया हुआ है इक्वल टू थ्री एक्स का पावर यहाँ पे दिया हुआ है आ, आपका यहाँ पे फोर वाई दिया हुआ है। ठीक है, मान लीजिए तो यहाँ पे देखिए इक्वल टू के दोनों साइड आप देख सकते हैं बेस क्या है हमारा थ्री एक्स, यहाँ भी बेस है, थ्री एक्स यहाँ पर ही बेस है, तो बेस सेम है दोनों साइड, तो ये पावर जो है ना आपस में यानी कि इक्वल हो जाएंगे। ठीक है, तो आप ये इस बार जो हम लोग को जो मेन क्वेश्चन दिया है इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ दिया वो रूट थर्टी सेवन माइनस सिक्स और यहाँ पर जो बेस दिया है वो दिया रूट थर्टी सेवन प्लस सिक्स। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि नंबर सेम है, मतलब कि रूट थर्टी सेवन यहाँ पर भी है, रूट थर्टी सेवन यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी सिक्स है, यहाँ पर भी सिक्स है, लेकिन यहाँ बीच में माइनस है और यहाँ पर प्लस साइन, यानी कि साइन ही है जो दोनों में अलग अलग दिया हुआ है, एक में माइनस है एक में प्लस है। तो यहाँ पर बेस तो सेम है नहीं, नम, क्योंकि यहाँ बीच में देखिए माइनस दिया हुआ है, यहाँ प्लस दिया हुआ है, नंबर भले सेम है दोनों नंबर, रूट थर्टी सेवन यहाँ भी है, यहाँ भी है, सिक्स यहाँ भी, यहाँ भी है, लेकिन साइन जो है इनका सेम ना होने की वजह से यहाँ पर ये फॉर्मूला जो है ये नहीं लग पाएगा। तो हमको इसी फॉर्मूले में इसको सेट करना है, आपको इस इक्वेशन को इस तरीके से सेट करना है कि बेस दोनों साइड सेम हो जाए, इक्वल टू के दोनों साइड एल एच एस और आर एच एस में बेस जो है सेम हो जाए, तभी ये क्वेश्चन जो है हम इस-, इसको आगे सॉल्व कर सकते हैं ये वाला फॉर्मूला लगा करके। तो अब इसका बेस हम कैसे सेम करेंगे दोनों साइड, तो देखिए कैसे सेम करेंगे। आपको क्या करना है कि यहाँ पर जो मेरा जो मेन क्वेश्चन है वो क्या, मैं फिर से लिख लूँ, root thirty seven minus six है और इस पर पावर दिया है एक्स इक्वल टू यहाँ दिया है root thirty seven plus six और होल ब्रैकेट लगा के पावर टेन दिया हुआ, यही हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। मैंने क्वेश्चन दोबारा लिख लिया है। अब देखिए यहाँ पर कैसे सेम करेंगे हम बेस दोनों साइड, मैं आपको बता दूं आप इसको कैसे सॉल्व करना है। यहाँ पर इक्वल टू के दोनों साइड जो बेस है, बेस यहाँ पर क्या है root thirty seven minus x, यहाँ पर बेस क्या है root thirty seven plus six, दोनों में से कोई आप एक्स सेलेक्ट कर लीजिए, बेस दोनों में से कोई एक सेलेक्ट कर लीजिए। मान लीजिए कि मैं ये वाला बेस लेती हूँ, क्या root thirty seven minus six, ठीक है, मैंने ये वाला बेस सेलेक्ट किया। अच्छा root thirty seven minus six है, ये हमने सेलेक्ट किया, आप चाहे ये भी ले सकते हैं, आंसर आपका सेम आएगा, तरीका वही रहेगा बस, ठीक है। तो मैंने ये वाला बेस सेलेक्ट किया, क्या है root thirty seven minus six. अब देखिए हम क्या करेंगे, इस root thirty seven minus six में हम वन इंटू कर देंगे ना, वन इंटू करेंगे तो यही चीज आएगा, ठीक है ना, ये आप समझ रहे हैं ना। हमने क्या root thirty seven minus six ये वाला बेस सेलेक्ट किया, इसमें हमने ये वन इंटू किया, ये दोनों आपस में तो बराबर है, ठीक है। अब देखिए हम क्या करेंगे, ये दिया है root thirty seven minus six, ठीक है, इंटू, अब यहाँ पे देखिए इस वन की जगह हम क्या करेंगे, इस वन की जगह हम root thirty seven plus six upon root thirty seven plus six ये इंटू कर देंगे, क्योंकि देखिए ये root thirty seven plus six, root thirty seven plus six ये तो कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल होकर इसी वन ही के तो बराबर आएगा। तो इस वन की जगह हमने क्या लिखा है, ये जो वन है ना इसके जगह हमने ये लिख दिया, क्योंकि ये आपस में कैंसिल होकर वन ही के बराबर आ जाएगा, ठीक है। अब मैं पेज ऊपर कर रही हूँ, ठीक है। अगर मान लीजिए आप ये वाला बेस सेलेक्ट करते हैं root thirty seven plus six, ठीक है, तब यहाँ पर इसमें भी आप इसी तरह करते हो, इंटू वन करते, तो यहाँ पर आप वन की जगह क्या लिखते हैं, अगर आप ये बेस सेलेक्ट करते तब आप यहाँ पर root thirty seven minus six upon root thirty seven minus six ये इंटू, ये आप इंटू करते वन की जगह, वन की जगह आप ये रखते हैं, समझ में आ रहा है। तो मैंने ये वाला बेस सेलेक्ट किया है, फिर मैंने क्या किया, ये वन है, वन की जगह ये रख दिया। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, अब यहाँ पे इसको इंटू कीजिए, देखिए न्यूमरेटर में हमारा क्या है, न्यूमरेटर में हमारा ये है और ये है, इनको एक साथ लिखिए, और ये क्या है root thirty seven plus six ये है, अपॉन डिनोमिनेटर में हमारा ये टर्म है, क्या है root thirty seven plus six ये है, और यहाँ पर हमारा क्या लिखा हुआ है root thirty seven minus six, ठीक है। पेज को ऊपर कर रहे हैं, ये आया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये हमारा दिया हुआ है root thirty seven minus six equal to, अब इन इन पर ध्यान दीजिए, ये क्या है root thirty seven minus six bracket में और यहाँ पे root thirty seven plus six. तो आप ये देख सकते हैं बिल्कुल ए माइनस बी और ए प्लस बी के फॉर्मेट में है कि नहीं, है ना। A minus B A plus B, यहाँ बीच में माइनस है, यहाँ प्लस है, लेकिन नंबर दोनों सेम है दोनों ब्रैकेट में। तो ये वाला फॉर्मूला यहाँ पे ये इस ये किसके फॉर्मेट में है, A minus B A plus B, जिसका कि फॉर्मूला बनता है A square minus B square. तो हम यहाँ पर ये फॉर्मूला लगाएंगे। अब ए हमारा क्या है, ये है, तो ए और बी हमारा क्या है, सिक्स है, ये हमारा ए है, ये हमारा बी है। तो ए स्क्वायर, ए स्क्वायर यानी कि रूट थर्टी सेवन का स्क्वायर, ये हो गया A square minus B square, B हमारा क्या है सिक्स, तो सिक्स का स्क्वायर, ठीक है। अपॉन नीचे क्या है डिनोमीटर में, डिनोमीटर में है root thirty seven plus six, ठीक है। अच्छा, तो रूट थर्टी सेवन का होल स्क्वायर क्या होगा, आप रूट थर्टी सेवन को दो बार इंटू करेंगे तो ये थर्टी सेवन का ही बराबर आएगा, ठीक है। माइनस सिक्स का स्क्वायर क्या होगा, six six thirty six upon denominator में क्या है root thirty seven plus six, ये है हमारा, ठीक है। मैं पेज थोड़ा ऊपर करती हूँ, ये आया हमारे पास, तो इक्वल टू ये थर्टी सेवन में थर्टी सिक्स, ये क्या बचा, वन बचा अपॉन, और ये क्या है root thirty seven plus six, और यहाँ पर क्या है root thirty seven minus six. कहने का मतलब ये है कि ये जो root thirty seven minus six है ना, ये किसके बराबर आ रहा है, one upon root thirty seven plus six. कैसे आया ये मैंने सब आपको एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। अच्छा, अब हमारा जो मेन क्वेश्चन है वो हमारा क्या है, यहाँ पर मैं आपको क्वेश्चन दिखा दूं क्या है। मेन जो क्वेश्चन है ये है, देखिए ये हमारा, ठीक है। अब मैं पेज ऊपर कर रही हूँ और क्वेश्चन को मैं दोबारा यहाँ लिख रही हूँ। हमारा जो क्वेश्चन है वो है root thirty seven minus six और यहाँ पर एक्स है इक्वल टू यहाँ पर दिया हुआ है root thirty seven plus six और पावर दिया है टेन, यही है, ठीक है। तो मैंने क्या किया कि मैंने ये वाला बेस सेलेक्ट किया था, इसको सॉल्व किया, तो हमने क्या पाया कि root thirty seven minus six किसके बराबर है, one upon root thirty seven plus six. तो इसके जगह हम ये लिखेंगे, तो यहाँ लिखिए one upon root thirty seven plus six. तो root thirty seven minus six की जगह हमने ये लिख दिया। अब इस पूरे पर होल ब्रैकेट लगाया, क्या पावर एक्स लगाए, तो ये तो हम लगाएंगे यहाँ पर इक्वल टू, और ये क्या है root thirty seven plus six whole bracket और पावर क्या दिया हुआ है टेन दिया हुआ है। देखिए अभी आप देखेंगे कि दोनों साइड बेस सेम हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इस पर ध्यान दीजिए आप, यहाँ पर ये क्या दिया है one upon root thirty seven plus six, इसको इस पर ध्यान दीजिएगा। इस ब्रैकेट के अंदर क्या लिखा हुआ है, ब्रैकेट के अंदर मैं यहाँ पहले ब्रैकेट लगा दूं, ब्रैकेट वन अपॉन ये दिया हुआ है root thirty seven plus six, ठीक है। तो अब ये इसको मैं थोड़ा सा इरेज कर दूं, इसके जगह मैं दूसरा ब्रैकेट बनाती हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर ये वाला ब्रैकेट फिलहाल बना रही हूँ ये, ठीक है। और ये जो root thirty seven plus six है ना, यहाँ पर ये ब्रैकेट लगा दिया, मतलब ये इसको मैंने ब्रैकेट के अंदर लिख दिया, ठीक है। अब इस पूरे होल ब्रैकेट लगा के यहाँ पर पावर क्या दिया एक्स, तो ये तो हम लगाएंगे, ये वाला एक्स यहाँ पर लगा दिया, इक्वल टू ये क्या है root thirty seven plus six और होल ब्रैकेट लगा के पावर टेन दिया हुआ है। अब आगे हम क्या करेंगे, यहाँ देखिए ये जो टर्म है इसको समझिए, इसको इसको मैं अलग से समझा रही हूँ, केवल इतना क्या दिया हुआ है अलग से मैं इसको समझा के बता रही हूँ। ये दिया है वन अपॉन जो ये ब्रैकेट के अंदर दिया हुआ है root thirty seven plus six, ये दिया हुआ है, यही ना है, अब इसको समझिए यहाँ पर, ठीक है, इतना टर्म जो है अलग से मैं समझा रही हूँ। तो यहाँ मैंने लिख दिया सब। अब देखिए root thirty seven plus six, इसको मैंने ब्रैकेट ब्रैकेट में तो कर सकते हैं। अच्छा, अगर मैं पूछूं कि root thirty seven plus six इस पूरे पर क्या पावर लगा है, तो आप कह सकते हैं कि वन पावर तो सभी पे लगा रहता है, लगा रहता है ना, तो मैंने यहाँ पावर वन लगा दिया। भाई पावर वन तो सभी पे लगा रहता है ना, तो ये root thirty seven plus six bracket के अंदर इसमें पावर वन तो लगा सकते हैं, तो इसी के बराबर माना जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर आपने पावर एक्सपोनेंट का एक फॉर्मूला पढ़ा होगा कि अगर वन का वन अपॉन एक्स का पावर एम है, ये अगर है इक्वल टू, तो ये बराबर होता है एक्स का पावर माइनस एम, ठीक है। अगर मान लीजिए वन अपॉन करके कोई बेस दिया है उस पर पावर एम लगा हुआ है इक्वल टू, तो अगर ये एक्स का पावर एम जो है वन अपॉन में है, अगर ये ऊपर जाएगा न्यूमरेटर साइड में तो इसका पावर नेगेटिव हो जाता है, ठीक है। तो ये जो root thirty seven plus six जो है ना, इस पूरे को आप एक्स मानिए, इस पूरे को एज्यूम कीजिए कि ये पूरा एक्स है root thirty seven plus six, जैसे यहाँ पर ये एक्स है, और ये वन जो है ना इसको आप एम मानिए, इसको एम मानिए, मैं यहाँ पे लिख ही देती हूँ, इस वन को मैंने एम मान लिया है और इस समझाने के लिए, और इस पूरे को मैंने एक्स मान लिया है। तो ये बिल्कुल इसी फॉर्मेट में है कि नहीं, वन अपॉन एक्स का पावर एम इसी फॉर्मेट में दिख रहा है ना आपको। तो ये किसके बराबर होगा, एक्स का पावर माइनस एम। तो यहाँ पर एक्स हमारा क्या है, ये पूरा एक्स है ना, क्या है x root thirty seven plus six, मैंने समझाया था आपको कि ये पूरा एक्स मैंने इसको माना है, ये क्या है माइनस एम, तो माइनस एम हमारा क्या वन है, तो ये हमारा इसके बराबर, कहने का मतलब ये है कि ये जो ये अंदर है ब्रैकेट के अंदर one upon root thirty seven plus six है, इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं root thirty seven plus six है whole bracket power m equal to, मैंने इक्वल टू करके लिखा है, इक्वल टू ये किसके बराबर होगा, यहाँ मैं लिख दूँ नीचे, यहाँ पर बता देते हैं, ये one upon root thirty seven plus six equal to ये इसके बराबर हुआ, और अगेन ये किसके बराबर हुआ, root thirty seven plus six का पावर माइनस वन। ये कैसा है आपको सब समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब मैं पेज ऊपर कर रही हूँ थोड़ा, तो यहाँ पर क्या, यहाँ यहाँ पर ये जो पूरा टर्म है ब्रैकेट के अंदर ये वाला, ये वाला मैंने बता दिया किसके बराबर है, ये है हमारा, यहाँ देखिए, हाँ यस, ये है हमारा under root thirty seven plus six का पावर माइनस वन, और इसमें होल ब्रैकेट लगा के क्या पावर दिया हुआ था, एक्स दिया हुआ था इक्वल टू, और यहाँ पे क्या दिया हुआ था, root thirty seven plus six का पावर टेन, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया ये कैसे आया, ये ब्रैकेट के अंदर वाला मैंने सब समझा दिया, ठीक है। अब यहाँ पर एक और पावर एक्सपोनेंट का फॉर्मूला यूज होगा कि अगर x का पावर m है, अगेन होल ब्रैकेट लगा के पावर n दिया है, तो इस केस में ये दोनों पावर है, ये दोनों इंटू हो जाएंगे पावर। तो यहाँ पर देखिए ये पूरा बेस है, ये root thirty seven plus six क्या है, ये बेस है पूरा, और इस पर पावर एन वन दिया हुआ है, अगेन होल ब्रैकेट लगा के एक और पावर एक्स दिया हुआ है, तो ये दोनों पावर आपस में इंटू, ये बेस है हमारा, बेस जरूरी नहीं है कि केवल एक्स ही रहे, बेस यहाँ पर ये दिया हुआ है हमारा, बेस क्या है यहाँ पर root thirty seven plus six, ये हमारा बेस है, इसको पूरे को एक्स एज्यूम कीजिए, ठीक है ना। आप यही इमेजिन कीजिए कि पूरा एक्स है, तो इस पर पावर एक दिया है माइनस वन और दूसरा पावर दिया हुआ एक्स, तो इसको m मानिए, इसको n मानिए, तो फॉर्मूले के हिसाब से ये दोनों पावर आपस में इंटू हो गए, m into N, यानी कि माइनस वन और ये x दोनों आपस में इंटू हो जाएँगे कि नहीं इस फॉर्मूले के हेल्प से, ठीक है। इक्वल टू ये क्या है, root thirty seven plus six का पावर टेन दिया हुआ है, ठीक है। तो मैं पेज ऊपर कर रही हूँ। अब यहाँ पे देखिए ये हो जाएगा root thirty seven plus six, अब माइनस वन इंटू एक्स क्या हो जाएगा, इंटू करेंगे तो माइनस एक्स आएगा इक्वल टू, और ये क्या दिया हुआ है root thirty seven plus six और पावर टेन। अब देखिए आप यहाँ पे आपका ये बिल्कुल फॉर्मूले में सेट हो गया। कैसे सेट हो गया आप देख सकते हैं, हमारा बेस जो यहाँ पर है वही बेस यहाँ पर भी दिख रहा है, दोनों साइड इक्वल टू के दोनों साइड बेस सेम है, बेस सेम हो गया ना। तो बेस सेम हो जाएगा तो मैंने आपको शुरू में ही बता दिया है कि पावर यानी कि माइनस एक्स और यहाँ पर जो पावर टेन ये आपस में क्या हो जाएँगे, इक्वल हो जाएँगे ना, क्योंकि बेस सेम है दोनों साइड। तो ये minus x equal to ten है तो एक्स की वैल्यू कितनी होगी, ये माइनस इधर चला आएगा तो ये माइनस टेन हो जाएगा, तो हमारे पास एक्स की वैल्यू क्या आई, माइनस टेन आई। तो यही इसका आंसर है। तो यहाँ पर पावर और एक्सपोनेंट का ही फॉर्मूला यूज हुआ है। कैसे मैंने सब ये बिल्कुल एक्सप्लेन करके आपको सब बता दिया क्वेश्चन को। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन जो है अच्छे समझ में आ गया होगा।